दोस्तों, किसी भी राज्य में सरकार को चलाने के लिए वहाँ के governor और इलेक्टेड गवर्नमेंट के बीच में कोऑर्डिनेशन बहुत ज़रूरी होता है। लेकिन क्या हो कि राज्य की सरकार governor को केंद्र सरकार की कठपुतली कहने लग जाए और ये आरोप लगाने लग जाए कि वो राज्य के द्वारा किए गए कामों में रोक लगा रहे हैं या फिर उनके द्वारा पास किए गए बिल्स को अप्रूव नहीं कर रहे। यही बिल्कुल मामला केरला में आया है, जहां पर केरला की गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच किया है ये कहते हुए कि जो governor हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट के डायरेक्शंस पर काम करते हैं और उन्होंने आठ बिल्स को अभी तक अपना अप्रूवल नहीं दिया हुआ है। आप देख रहे हैं PW GyanKosh. हम एक्सप्लोर करेंगे ये पूरा मामला। पंजाब और तेलंगाना, इन राज्यों में भी जो सरकारें हैं उन्हें वहाँ के governor से प्रॉब्लम रही है, लेकिन ये governor और स्टेट गवर्नमेंट के बीच का जो रो है वो आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा केरला में। केरला की जो इलेक्टेड गवर्नमेंट है उन्होंने एक रिट पिटीशन को फाइल किया हुआ है सुप्रीम कोर्ट में, जहां पर वो ये कहते हैं कि जो governor आरिफ मोहम्मद खान हैं उन्होंने आठ बिल्स को अपनी मंजूरी नहीं दी है और इससे जो राज्य का कामकाज है वो प्रभावित हो रहा है। इस न्यूज़ को कई सारे न्यूज़पेपर्स ने कवर किया हुआ है, जहां पे इसी बात के ऊपर जोर दिया जा रहा है कि जो केरला के governor हैं वो अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटीज़ को सही तरीके से डिस्चार्ज नहीं कर रहे हैं और इसी मामले को लेकर केरला की सरकार ने अप्रोच किया है सुप्रीम कोर्ट को। वहाँ की जो एलडीएफ गवर्नमेंट है, यानी कि लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट, उनका ये कहना है, वहाँ के जो स्टेट लॉ मिनिस्टर हैं पी राजीव, उन्होंने भी ये बोला कि स्टेट लेजिस्लेचर ने जो इन बिल्स को पास किया है उन बिल्स को पास करते वक्त प्रॉपर डेलिबरेशन और कंसिडरेशन को फॉलो किया गया, रूल्स को भी सही तरीके से संज्ञान में लिया गया है, उसके बावजूद उन बिल्स को बहुत ही लंबे समय तक होल्ड किया गया। ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और एंटी डेमोक्रेटिक भी है, जहां पर किसी इलेक्टेड गवर्नमेंट के द्वारा तैयार किए गए बिल्स को एक ऐसी बॉडी होल्ड कर लेती है जो डायरेक्टली अकाउंटेबल नहीं है जनता को या फिर पीपल को। जो केरला की सरकार है वो इसी रेफरेंस में सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच करती है। आरोप ये है कि जो वहाँ के governor हैं वो अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल पावर्स एंड ड्यूटीज़ को एक्सरसाइज करने में कैपेबल नहीं है और इसीलिए वो ये एक्नॉलेज करें कि वो अपना काम सही प्रकार से नहीं कर पा रहे हैं। इन सभी जानकारियों को थोड़ा और एक्सप्लोर करेंगे, लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूं कि एक सेमिनार ऑर्गेनाइज किया जा रहा है फोर्थ ऑफ नवंबर को इन लखनऊ। OnlyIAS ने ऑफलाइन सेंटर्स को इनिशिएट कर दिया है, न केवल दिल्ली के मुखर्जी नगर में बल्कि पटना और लखनऊ में भी। तो लखनऊ में आप हमारी ऑफलाइन टीम से मुलाकात कर सकते हैं, जहां पे आपको एक्सपर्ट टीचर्स और फैकल्टीज मिल जाएंगे। आप अपनी कंसर्न्स रेज कर सकते हैं, अपनी क्वेरीज रेज कर सकते हैं और जानकारी अवेल कर सकते हैं ऑफलाइन कोर्सेज के बारे में और भी बहुत कुछ। तो आप इसके लिए जो रजिस्ट्रेशन लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा उसे क्लिक करके वहां पर अपनी डिटेल्स फिल कर दीजिएगा, ताकि लिमिटेड सीट्स में आप अपनी सीट अवेल कर पाएँ।
इस पूरे मामले को अभी तक तो आप समझ ही गए होंगे। केरला ने यहाँ पर स्पेशल लीव पिटिशन को फाइल किया। Under special leave petition Supreme Court से ये अर्ज किया जाता है कि वो उस मामले को अपने पास एक्सेप्ट कर लें जो अर्जेंट नीड का है। 2 नवंबर 2023 को ये special leave petition Supreme Court के पास जाती है टुवर्ड्स केरला गवर्नमेंट। यहाँ पे आरोप लगाया गया केरला के governor के ऊपर कि वो अभी जिस तरीके से काम कर रहे हैं, ना केवल वो डिफीट और सबवर्ट करता है जो हमारा फंडामेंटल या बेसिक फाउंडेशन है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, वो इन्फ्रिंज करता है रूल ऑफ लॉ को भी और डेमोक्रेटिक गुड गवर्नेंस को भी। ऐसा करते हुए वो लोगों के राइट्स को नज़रअंदाज कर रहे हैं और जो राज्य की सरकार कुछ वेलफेयर मेजर्स ऑप्ट करना चाहती है जिन्हें उन बिल्स के जरिए इंप्लीमेंट किया जाना है, उन्हें भी रोक दिया गया है। एक डेटाबेस के तौर पे ये बताया गया कि जिन बिल्स को केरला के governor ने अपहेल्ड नहीं किया, मतलब उन्हें रोक कर रखा हुआ है, उसमें 3 बिल्स तो ऐसे हैं जिनको पास किए लेजिस्लेचर को 2 साल से ज़्यादा समय हो चुका है। वहीं 3 दूसरे बिल ऐसे हैं जिनको पास किए 1 साल से भी ज़्यादा समय हो चुका है। अगर इतने लंबे समय तक बिल्स को होल्ड किया जाता है तो फिर राज्य की सरकारें अपना काम कैसे कर पाएंगी? ये एक समस्या का विषय है। अगर आप इन बिल्स को खंगालें then you'll get to know कि इन 8 बिल्स को कितना समय बीत चुका है और इन्हें अभी तक रोका गया है। University laws amendment bill first amendment 2021 में आया था, यही बिल दोबारा लाया गया। ये दो के दोनों ही बिल्स 23 महीनों से पेंडिंग हैं। यूनिवर्सिटी लॉज अमेंडमेंट बिल जो सेकंड अमेंडमेंट था, इसे APJ Abdul Kalam technical university ML भी कहा जाता है, तो ये भी 23 महीनों से पेंडिंग है। At the same time Kerala cooperative societies amendment bill 2022 ये 14 महीनों से पेंडिंग में है। यूनिवर्सिटी लॉज अमेंडमेंट बिल 2022 12 महीनों से। केरला लोकायुक्त अमेंडमेंट बिल ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मतलब इसका पास होना बहुत ज़रूरी है और इसे भी 12 महीनों से होल्ड करके रखा गया है। यूनिवर्सिटी लॉज अमेंडमेंट बिल 2022 9 महीनों से पेंडिंग है और पब्लिक हेल्थ बिल 2021 5 महीनों से पेंडिंग है। यहाँ पर देखिए एक मामला जो यूनिवर्सिटी लॉ अमेंडमेंट बिल में है वो भी है कि देखिए अगर आप देखो तो चांसलर होते हैं स्टेट में जो भी यूनिवर्सिटीज़ होती हैं उनके governor, और जो अपॉइंटमेंट होता है उसमें उनका एक की रोल होता है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोजीशन मानी जाती है यूनिवर्सिटीज़ में वाइस चांसलर्स की। इसे इन जनरल एकेडमिक कम और पॉलिटिकल पोस्ट ज़्यादा माना जाता है और यहाँ पर राज्य की सरकारें वाइस चांसलर के अपॉइंटमेंट में अपना से चाहती हैं, जबकि मोरल लेस यहाँ पर ज़्यादा से governor का होता है। तो ऐसा माना जा रहा है कि जो यूनिवर्सिटी लॉज अमेंडमेंट बिल हैं इन्हें पास करके जो केरला की सरकार है वो वहाँ के governor का जो से है इन जनरल वाइस चांसलर्स के अपॉइंटमेंट में उसे कर्ब करने की कोशिश कर रही है। बट आप इस बात को नज़रअंदाज नहीं कर सकते कि अल्टीमेटली आप जो भी बिल्स पास करेंगे वो जाने हैं governor के पास फॉर द फाइनल एसेंट। अगर उसमें कुछ भी ऐसा है जो उनके व्यूज़ या ओपिनियन के अगेंस्ट है, जो उनकी पावर्स और अथॉरिटी को डिमिनिश करता है, तो वो उस पर ऑब्जेक्शन रेज करेंगे। ये कारण है कि जो केरला की सरकार है और जो governor हैं वो आमने सामने रहते हैं और इसी मामले में अक्सर आरोप लगाया जाता है केरला की सरकार के द्वारा कि जो वहाँ के governor हैं वो केंद्र सरकार की कठपुतली के तौर पे काम कर रहे हैं। अब ये बात तो तय है कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन डेवलप की गई है फॉर द governor वो सेंट्रल गवर्नमेंट के एजेंट के तौर पर ही राज्यों में काम करते हैं और यही कारण है कि राज्य की जो इलेक्टेड गवर्नमेंट है और governor के बीच में एक ट्रस्ट डेफिसिट कई सारे राज्यों में देखने को मिलता है।
जो एक जनरल कंसेंसस हमेशा से बिल्ड हुआ, जिसकी रिकमेंडेशन ना केवल सरकारिया कमीशन ने दी बल्कि पंछी कमीशन ने भी दी कि आप जब भी governor को अपॉइंट करें वहां पर जो राज्य के चीफ मिनिस्टर हैं उनके साथ कंसल्ट किया जाए और अगर उनके रिजर्वेशंस हैं, ऑब्जेक्शंस हैं, जो अपॉइंटमेंट है किसी governor का, तो उसे सीरियसली कंसिडरेशन में लिया जाए। ये जो जनरल प्रिंसिपल है इसे अक्सर नज़रअंदाज किया जाता है और केंद्र सरकारें अपने मन मुताबिक राज्यों में governor को अपॉइंट करती हैं और उसके बाद एक रिफ्ट देखने को मिलती है इलेक्टेड गवर्नमेंट और नॉमिनेटेड governor के बीच में। अब यहाँ पर कुछ और बातों को अगर आप एक्सप्लोर करें तो गेट टू नो कि जो स्टेट गवर्नमेंट है उनका ये बोलना है कि कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट ये बोलता है कि governor के पास अगर कोई बिल जाता है तो वो उसे जल्दी से जल्दी अप्रूव कर दें। टिपिकली बोले तो उन्हें ऐसे बिल्स को कुछ सप्ताह के भीतर ही अप्रूव कर देना चाहिए। और ऐसा इसलिए है क्योंकि जब भी कोई बिल स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा पास किया जाता है तो वो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं जो लोगों के बिल को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। बिल्स को जब लेजिस्लेचर में पास किया जाता है तो प्रॉपर डेलिबरेशन होता है, उस पर डिटेल्ड डिस्कशन होता है और कई बार तो पब्लिक इंटरेस्ट में बहुत ज़रूरी होता है कि इन बिल्स को जल्दी से जल्दी अप्रूव कर दिया जाए। यहाँ पर हम देखें तो अगर ऐसा ना किया जाए तो जो लोगों का इंटरेस्ट है वो भी सबवर्ट होता है और कई दफ़ा उनके इंटरेस्ट स्टेक पर लग जाते हैं। जो स्टेट की गवर्नमेंट है वो सही तरीके से काम नहीं कर पाती और स्टेट की गवर्नेंस का इंटीग्रल पार्ट है कि लॉज समय से बनाए जाएं और उनका सही तरीके से इम्प्लीमेंटेशन भी हो। प्ली में यही अर्ज किया गया। कई सारे बिल्स हैं जहां पे इमेंस पब्लिक इंटरेस्ट इन्वॉल्व है। सरकार कुछ वेलफेयर मेजर्स लेना चाहती है, लेकिन इस तरीके से अगर बिल्स को डिले किया गया तो राज्य की सरकार अपने हिसाब से काम नहीं कर पाएगी। एट द सेम टाइम जो रिट फाइल की गई है उसमें स्टेट ना केवल ये चाहता है कि एपेक्स कोर्ट governor को ये डिक्टेट करे कि वो इन बिल्स को जल्दी से जल्दी अप्रूव कर दे, और इस बात को भी क्लैरिफाई किया जाए कि governor ऐसे बिल्स को बहुत लंबे समय तक विदहोल्ड नहीं कर सकते, बल्कि उन्हें समय से ऐसे बिल्स को पास करना होगा बिना किसी डिले के एक रीजनेबल टाइम फ्रेम में। तो ये एक जनरल डिमांड है केरला की गवर्नमेंट की सुप्रीम कोर्ट से। एट द सेम टाइम ये रिट ये भी चाहती है कि एक स्पेसिफिक डिक्लेरेशन हो governor के अगेंस्ट में, जहां पर इस बात को एक्नॉलेज किया जाए कि जो constitutional duties and powers governor को दी गई हैं वो उनका सही तरीके से इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं। जो पेंडिंग बिल्स हैं उन्हें ऑन टाइम क्लियर किया जाए बिना किसी डिले के, और ये एक्नॉलेज किया जाए कि governor को सही तरीके से अपना काम करना होगा जहां पर वो बाउंड हैं कि वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एड एंड एडवाइस पर काम करें। ये पूरा मामला हमने इस तरीके से एक्सप्लोर किया। governor की अथॉरिटी और स्टेट गवर्नमेंट के इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स के राइट्स के बीच में क्लैश हमेशा होता रहता है। इस क्लैश में अभी केरला की सरकार और वहाँ के governor आमने सामने हैं। आपको क्या लगता है, क्या जो governor हैं उनका ये जो स्टैंड है अपने राइट्स को प्रिजर्व करने के लिए और स्टेट की गवर्नमेंट को चेक करने के लिए, ये सही है, या फिर उन्हें एक हेड ऑफ द स्टेट या यूनिट कह सकते हो आप के नाते जो कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशंस है उन्हें फॉलो करना चाहिए और राज्य की सरकार के काम काज में किसी भी तरीके से आड़े नहीं आना चाहिए? अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। मिलेंगे एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक में एक और वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी से विदा लेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।